हाँ दोस्तों राजवन सिंग महली प्रपटी गुरू कुल में आपका बहुत बहुत स्वागत है और जो आज का टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हर बंदे की जिंदगी में काम आना है वो चाहे वो परचेजर है चाहे वो सेलर है चाहे वो रियल स्टेट है चाहे कोई और आइटम हो सकती है आपकी कार हो सकती है बाइक हो सकता है कुछ भी उसमें डीलिंग पावर क्या है मैं रियल स्टेट के सुब्जेक्ट के उपर बोलता हूं इसलिए रियल स्टेट के बारे में मैं बात करूँगा रियल स्टेट डीलिंग पाव आप सेल कर रहे हो सेल कर रहे हो तो आप सेलर हो वहां पर तो आप ने अपने दिल की बात पर चेजर को नहीं बतानी यह डीलिंग पावर अपने अपने हत्में हाथ में रखनी है क्योंकि जैदी आपको आपकी बात सामने वाले को पता लगी सामने वालवा आपको पढ़ गया तो आपका जो आपके समने कांटर पाइट है वो आपको अपने हिसाब से उसके अपने हिसाब से आपके साथ डील करेगा स्पोर्थ आपको पैसे की जरूरत है और फिर भी आप अपनी बात ये दिल की बात के मैं बहुत ज़्यादा जरूरत में हूं मैं तूटा पड़ा हूं ये बात बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि जो जरूरत की डील होती है वो डील नहीं होती वो सिर्फ एक्सपॉलाइटेशन ही होती है तो एक्सपॉलाइटेशन हमने नहीं करवानी ये बात अपनी दिल की दिल में ही रख रही है कि हमें पैसे की जरूरत है या नहीं जरूरत क्योंकि आप घर में बुखे बैठ हो जैसे ही बैठे हो ठीक है जब आपकी भूखनंग का बाहर पता लगता है तो कोई बंदा आपकी मद्द करने के लिए तो शायद ना आए लेकिन आपका मजा को डाने वाले बंदे बहुत आ जाते हैं सो जब यदि आप प्रपरपर्टी के सेलर हो और आपको जरूरत भी है तो भी आपने अपनी बात अपने दिल में रखनी है या ऐसे बंदे के साथ बात शेर करनी है जो आपकी बात का मजाक ना उडाए आपको लोगों में लेके ना जाए ता कि आपकी एक्सपलाइटेशन ना हो सके क्योंकि जब जरूरत में कोई डील की जाती है वो डील नहीं वो सिर्फ एक एक्सपलाइटेशन से ज्यादा कुछ नहीं होती तो दूसरे नंबर पर फिर मैंने परचेजर यदि आप परचेजर हो कोई प्रपरटी आपको पसंद आ जाना यदि आप एक्साइटमेंट में आगे तो समने वाड़ा सेलर है जो आपको समझ जाएगा कि यह प्रपरटी ने लेनी लेनी है और वो अपनी शर्तें आपके उपर थोपने की कोशी करेगा यह मेरे में कमी है दोस्तों मैं कोई प्रपरटी देखता हूं तो मैं जाएदा रहेगा आपको प्रपरटी पसंद आगई आप ठीक है अपने दिल में चलते रहे बात करते रहो अपनी वाइप के साथ बात करो के पसंद है लेकिन सामने वाला बंदा बेचने वाला उसको यह बात नहीं करनी के हमें यह 100% पसंद है तो यह जदी कोगे तो फिर टैम आपको जदा चाहिए वो नहीं आपको मिलेगा और कहीं आपका लोन का कोई चक्कर है वो आपके सारी के सारी सूरतों पर मतलब क्रॉस कर देगा को उस पर काटा फेर देगा यदि उस आदमी को आपके दिल की बात पता लगए इसलिए अपने दिल की बात किसी को नहीं बतानी सीक्रेट जो सीक्रेसी है वो किसी भी बिजनस का रीड की हड़ी होती है तो यदि हम सीक्रेसी मिंटेन करने में कामयाब हो गए तो हम अपने मिशन में कामयाब हो सकते हैं गुपता शब्द है गुपता का मतलब ही जो आदमी गुपत अपने अंदर गुपत बात रख ले मतलת मैंने इस किताब में पड़़ा का मतलब है यह बनिया जो कम्मिनिटी है अगर्वाल कम्मिनिटी है बहुत जदा मतलब यह पूरे इंदमागी आदमीं है और पूरा बिजनेस में पोरे पास्टर माइंड मने मने जाती है, तो गुपता का शब्द है, जो वो सिर्फ गुपत से ही आया है, कि वो अपने गुपत भेद किसी को नहीं देता, इसलिए वो काम्या बिजनस्मेन है, तो आपने भी काम्या बिजनस्मेन की तरह, या काम्या पर्चेजर की तरह, या काम्या अगी की तरह अपने दिल की सारी की सार बात सामने वाले पे नहीं रख दिन यदि आप नहीं रखोगे तो आपका फैदा definite होगा यदि आप रहा bunu रखने में अपनी बात दिल में रखने में तो आपका नुकसान भी हो सकता है तो दोस्तों चोटा सा टैप चेप्टर था लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि सेलर प्रचेजर आपने कभी सेलर बनना है कभी प्रचेजर बनना है ये चल नहीं है रियर स्टेट को भी छोड़ो यदि आप जिंदगी में कोई भाइक भी लेते हो कार लेते हो उसमें भी आपका सेलर प्रचेजर का आप तो वह भी वहां पर यदि आप अपने दिल की बात वहां बताओगे तो वहां भी आपका नुकसान हो सकता है तो दोस्तों आज के लिए जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल सब्सक्राइब करके गंटी वाला बटन दबादो वीडियो अच्छी लगे लाइक शेर और इसके उपर चर्चा कर लेना आपका सवाल हो कमेंट बॉक्स में मिलता हूं जल्दी एक ने टॉपिक के साथ बहुत जल् थादी थां जल्दी घंक यू